पार्ती किसान युनियन एकता उगराहा वलो डीसी दफ्तर दे बहार प्रदर्शर केंदर सरकार सर्माईदारा दा पक ले रही है किसान अगू दशनकारी किसान अगुआ ने दोश लगाया कि केंदर दी नरिंदर मोधी सरकार सर्मायदारा दे हक वीच काम का रही है इस कारण ही चोने दी खरीज नू लेट किता गया है ज़ाद की बीते साल दुरान इनना तरीका ते ही चोने दी खरीज हुं दी सी इस लड़ी हेट कि साना वलोड बीसी दफ्तर दे बाहर रोज प्रजशन किता जा रहा है अधि अपना मंग पत्र केंदर सरकानू पेजिया जावेगा अधि पार्ती कसान जुनियों ने एक ताक रहा दे बलो असी सारे कसान ऐसे डी सी दाफ्तर लो दे आना दे बाहर कठे हुए है सरकारानों इस दसन दे लिके पिछले समय दे बिच्च जर जड़ी सरकारी खरीदा है एक अक दूपर तो शुरू हों दी है आयत की उनों जान बोच के ग्यारा अक दूपर तक लुटकाया जा रहा है क्योंके निजी करन दी निती देता है ते जड़े कार्पुरेट कराने हैं नों मनाफे पज़ना दे लिए आते साम राजियानों सरकार सरकारी ख lleतो पज़ना ज़ना दी है आते जरी साथց Till देख कसाना दी फासल आए एक और परिटाने हात्यरे पे देख ते देख ज़ना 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 दी है है क्योंकि सरकाराने भी हमले साथे उतने तेज़ करने हैं असी मी करें टेक के बैठेना लेनी अब दे हकानी खात तरा असी सरकारा नुच को आउन देली प्रेश्र पाउन देली हरा हाद तक जा मांगे सरकार ड्राम में कर दी है क्योंकि पिषले समयाने पेचे की होया आती पिषले समयाने पेचे मीनी सी पहें थे पिषले समयाने पेचे नेरिया नियुक्ति ताह presenting है ऐसी कारप पुरिटाने बास नहीं पहनेंगे अजी लम्मी लड़ाई लाड़ंदे लिए इत्यार है अधे सरकार नूचे कामाँगे अधे तरांता यड़ी सरकारी घरीद चलू करामाँगे अधे प्रदर्शन किता जा रहा है कि करने जाओगे अधे प्रदर्शन जी आज दा उनुन समय बता हिया के पजाब खेती प्रदान सूबाबा जो पिछले काई खेती घुरूना दे खिलाज पुरा देश लड़ रहे है किसांते मजदूर कठे होगी ते जड़ा एक कल जो देड़ पहला बड़ा फिर्मान किता इस पार सरकार ने कि जड़ी के फ़सला सद्टी एक कड़ूप पर दोऊ हर साल भी लाके मंडी जो फ्रिद किती जांती है पूर से बार कारणे विर्मान करता के नमी तैकार नसे नो तासर टरीख कर लेगे लास्तों बाद बून क्रिसानद्ह नो जान आप चके क्योंकि चल दे पूर दे फैक परिशान करना ये सरकार्दा जर्माना भरवाना है सब्सक्राइब यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें ऐसी और अपडेट्स देखने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं